नमस्ते फ्रेंड्स, आज हम इस वीडियो में देखेंगे आपके अगर gst Registration Certificate के ऊपर अगर डिजिटल सिग्नेचर नॉट वेरीफाइड अगर ऐसा ऑप्शन दिख रहा है तो उसको वेरीफाई कैसे करें और जो क्वेश्चन मार्क आ रहा है उसको राइट कैसे करें, वही आज हम इस वीडियो में देखेंगे। ओके, जैसे आप अगर देखेंगे इस, gst Registration Certificate के ऊपर यहाँ पे देखिए ऐसा क्वेश्चन मार्क आ रहा है, तो बहुत सारे लोगों का एक डाउट रहता है कि सर यहाँ पे ऐसा क्यों दिखा रहा है सिग्नेचर नॉट वेरीफाइड, बल्कि हमने तो ये तो वेबसाइट से डाउनलोड किया है जीएसटी की साइट से, फिर भी ये ऐसा क्यों बता रहा है जीएस मतलब सिग्नेचर नॉट वेरीफाइड। तो उसको वेरीफाई कैसे करें, आपको क्या करना है, एडोब रीडर में एडिट ऑप्शन में जाना है। वहाँ पे एडिट में जाने के बाद प्रीफ्रेंस में जाना है आपको, ठीक है। प्रीफ्रेंस में जाने के बाद सिग्नेचर्स में आना है आपको, ठीक है। सिग्नेचर्स, सिग्नेचर्स में आने के बाद ऐसा ऑप्शन ओपन होगा। ऐसा ऑप्शन ओपन होने के बाद आपको देखिए वहाँ पे वेरिफिकेशन का टैब दिख रहा है। वेरिफिकेशन, वेरिफिकेशन के सामने मोर का ऑप्शन दिख रहा है। मोर के ऊपर आपको क्लिक करना है। वहाँ पे मोर के ऊपर क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पे रिक्वायर सर्टिफिकेट का जो ऑप्शन आ रहा है ना, वो चेक है, उसको अनचेक करना है, ठीक है। अनचेक करने के बाद आपको हमारा प्रोसेस ख़त्म हुआ। नीचे आएंगे हम, ओके करेंगे इसको, ठीक है। ओके करेंगे मतलब ये सेव हो जाएगा। फिर नीचे आएंगे, फिर नीचे ओके करेंगे। ओके करने के बाद नीचे फिर से अभी वो जो आपका जो सिग्नेचर दिख रहा है ना, ये नॉट वेरीफाइड, उसके ऊपर आपको डबल क्लिक करना है। जैसे ही आप डबल क्लिक करेंगे तो वो क्वेश्चन मार्क से सीधा राइट में कन्वर्ट हो जाएगा। इसका मतलब आपका जो सिग्नेचर है वो वेरीफाई हो गया है। अब आप किसी को भी शेयर कर सकते हैं डॉक्यूमेंट, अगर किसी क्लाइंट को देना है या फिर कहीं डिपार्टमेंट में टेंडर भरना चाहते हैं वहाँ पे दे सकते हैं आप। तो मतलब सामने वालों को भी डाउट नहीं आएगा और आपको भी एक तसल्ली हो जाएगी कि भाई आपका जो सिग्नेचर नॉट वेरीफाइड बता रहा था वो अभी ठीक तरह से ओके दिखा रहा है। तो ये प्रोसेस फॉलो कीजिए और ये प्रोसेस किसी भी डॉक्यूमेंट के ऊपर आप फॉलो मतलब अप्लाई कर सकते हैं। अगर कोई भी सर्टिफिकेट के ऊपर ऐसा अगर क्वेश्चन मार्क दिखा रहा है कि DSC digital signature not verified, तो यही प्रोसेस आप फॉलो करके उस सिग्नेचर को आप वेरीफाई कर सकते हैं। ओके, अगर फिर भी कहीं भी दिक्कत आ रही है, डाउट आ रहा है, तो आप कमेंट बॉक्स में मुझसे पूछ सकते हैं। ओके, आज के लिए इतना ही, धन्यवाद। और बाकी मैंने बहुत सारी वीडियोस मैंने ऑलरेडी डाल के रखी है जीएसटी के ऊपर, वहाँ पे भी आप प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। अगर फिर भी कहीं भी डाउट है तो कमेंट्स करना ना भूलें। ओके, आपको रिप्लाई ज़रूर मिलेगा। थैंक यू, धन्यवाद।